हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत और आज की इस वीडियो में हमारे पास है Vairek Transformer, यानी कि इस Variac से हम ऑटोमेटिक स्टेबलाइज़र सेट करते हैं। जीरो वोल्ट से लेके 280 या 300 वोल्ट तक इसमें इनपुट होती है। देखिए आप आसानी से चेक कर सकते हैं। दोस्तों Variac हमारे यहाँ लगा हुआ है, हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने ये Variac मंगवाया हुआ है। उनके यहाँ Variac नहीं मिल पाता तो उन्होंने ये डिमांड करके हमसे Variac मंगवाया हुआ है, हम उनको भेज देंगे। तो जब भी आप नया Variac मार्केट से लें तो ये ज़रूर चेक कर लें, ये कॉपर है या एल्युमिनियम। आपको कॉपर ही लेना है, एल्युमिनियम भी मार्केट में काफ़ी आने लगे हैं, तो ये ध्यान दे के आपको कॉपर लेना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको इसकी जो आउटपुट है वो चेक करवा देते हैं। ये ज़ीरो वोल्ट से लेके 275 वोल्ट तक इसकी जो आउटपुट है वो है। यहाँ पे हमने इसे अपनी मेन 220 वाली बोर्ड से कनेक्ट कर लिया है, आप देख सकते हैं। और मल्टीमीटर को अभी हम एसी पे सेट कर लेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कितनी वोल्ट आउट कर रहा है। तो मल्टीमीटर को यहाँ पे हमने एसी पे सेट कर लिया है और जिसकी जो दोनों प्रॉप है उसे मैं इसकी आउटपुट वाली सॉकेट में कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमने कनेक्ट कर लिया दोस्तों, इसकी जो मल्टीमीटर की वायर थी। अब हम धीरे धीरे इसमें हम वोल्टेज बढ़ाना स्टार्ट करेंगे, यानी कि धीरे धीरे वोल्टेज हम बढ़ाएंगे। आप देख सकते हैं 35 वोल्ट, 100 वोल्ट और अभी देखिए ये 200 वोल्ट आउटपुट इसकी है। और थोड़ा बढ़ाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये हमारा Variac है 275 वोल्ट के आसपास ये आउट कर रहा है। यानी कि दोस्तों इस Variac से आप 0 वोल्ट से लेके 275 वोल्ट तक इनपुट दे सकते हैं स्टेबलाइज़र में। ये हमारा 275 वोल्ट के आसपास आउट कर रहा है। तो इस Variac से हम 500 वोल्ट प्लस आउट कैसे करवाएं, इसके काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे। हमारे पास जो Variac लगा हुआ है, अक्सर हम जब स्टेबलाइज़र बनाते थे तो आप लोगों के कमेंट्स रहते थे कि आप डुअल फेस स्टेबलाइज़र जो आपका Variac है वो 285 या 280 के आसपास ही आउटपुट निकालता है, आप 500 वोल्ट या 550 वोल्ट कैसे Variac से आउट करते हो। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो हमारा जो बोर्ड है उसमें हमने दो वोल्ट मीटर लगाया हुआ है। एक जो हमारी स्विच है ये ऑन करते हैं तो हमारा जो Variac है वो 250 वोल्ट 280 वोल्ट आउट करता है। दूसरा जो हमने स्विच लगाया हुआ है अगर ये ऑन करते हैं तो हमारा जो Variac है वो 500 वोल्ट आउट करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 500 प्लस वोल्ट ये आउट कर रहा है। अभी थोड़ा सा इसको कम कर लेते हैं। तो अगर हमारे पास सिंगल फेस का स्टेबलाइज़र चेक करने के लिए आता है तो हम 220 वाली सॉकेट में लगा के स्टेबलाइज़र को चेक करते हैं। और अगर हमारे पास डुअल फेस का स्टेबलाइज़र चेक करने के लिए आता है तो 440 वाली सॉकेट में हम लगा के चेक करते हैं। तो अभी हम आपको वीडियो में दिखाते हैं, अगर आपका Variac 270 वोल्ट आउट कर रहा है तो उससे आप 500 वोल्ट कैसे ले सकते हो। मैं आपको एक एक स्टेप बता देता हूँ। यहाँ पे वोल्टेज बढ़ाने के लिए हम इसमें एक ट्रांसफार्मर और ऐड कर देते हैं, जिससे हमारी वोल्टेज बढ़ जाती है। किस तरीके से आपको लगाना है इस Variac में, मैं आपको एक एक स्टेप बता देता हूँ। यहाँ पे हमारे पास जो ट्रांसफार्मर है सात सात तीन का ट्रांसफार्मर है, यानी कि सात नंबर में हमारी जो कोर है वो है, तीन नंबर इसकी साइज़ है और ये नब्बे वोल्ट का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नब्बे वोल्ट का हमने एक ट्रांसफार्मर लिया हुआ है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से आप 600 वोल्ट Variac से आउटपुट ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप ट्रांसफार्मर की टेपिंग को देख लीजिए, किस तरीके से आपको बैरेक में लगाना है। इसमें दोस्तों जो हमारी पहली वाली वायर है ये हमारी कॉमन की है, यानी न्यूट्रल की। उसके बाद एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, इस तरीके से इसमें टेपिंग निकली हुई है। आपको किस तरीके से बैरेक में कनेक्ट करना है वो आप ध्यान से देखिएगा। जो हमारी पहली वाली ट्रांसफार्मर की वायर है वो हमारी न्यूट्रल की वायर है, यानी कि कॉमन की वायर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हमको बैरेक में लगाना है, जो हमारा कॉमन होगा उसे कॉमन में लगा देना है, यानी कि जो हमारा न्यूट्रल का वायर होगा सबसे पहला वाला बैरेक का, सॉरी ट्रांसफार्मर का, उसे हम कनेक्ट कर देंगे बैरेक के न्यूट्रल में। यानी कि इसमें दो आउटपुट निकली हुई है, एक आपकी फेज़ की है, एक न्यूट्रल की है। तो ट्रांसफार्मर की जो न्यूट्रल निकली हुई है उसे हम साफ़ कर लेते हैं अच्छे से और कनेक्ट कर देते हैं बैरेक की न्यूट्रल में। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो बैरेक में आउटपुट निकला हुआ है, इसमें मेन लीड भी लगी हुई है। तो ये इसकी आउटपुट है, यानी कि आप देख सकते हैं आउटपुट की न्यूट्रल है। तो इसे हमें कनेक्ट कर लेना है, ट्रांसफार्मर की जो न्यूट्रल की वायर है उसे कनेक्ट कर देना है बैरेक की न्यूट्रल वाली पॉइंट पे, इस तरीके से। उसके बाद ट्रांसफार्मर की एक नंबर वायर लेंगे, यानी कि न्यूट्रल हमने कनेक्ट कर दिया है। और उसके बाद जो हमारी फर्स्ट वाली वायर है एक नंबर, उसे कनेक्ट कर देना है। जो हमारी बैरियक की आउटपुट निकली हुई है, न्यूट्रल तो हमने पहले से ही कनेक्ट कर रखा है, और जो लाइन वाली पॉइंट बचेगी उसे कनेक्ट कर देना है ट्रांसफार्मर की एक नंबर वायर में। तो इसे भी दोस्तों अच्छी तरीके से साफ़ कर लेते हैं। यहाँ पे हमने इसे साफ़ कर लिया है और इसे कनेक्ट कर देते हैं जो हमारे बैरियक की आउटपुट निकली हुई है उसकी लाइन वाली पॉइंट पे। इस तरीके से दोस्तों आपको इसे अच्छे तरीके से कनेक्ट कनेक्ट कर लेना है। फ़िलहाल मैं आपको वैसे ही करके दिखा रहा हूँ क्योंकि मुझे ये परमानेंट रखना नहीं है, बैरेक को भेज देना है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको कनेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे ट्रांसफार्मर की जो टेपिंग निकली हुई थी उसे हमने बैरेक में कनेक्ट कर लिया है। एक हमारा न्यूट्रल और एक हमारे एक नंबर की जो ट्रांसफार्मर की वायर थी उसे हमने इस तरीके से कनेक्ट कर दी है। अब दोस्तों ट्रांसफार्मर में से हमें एक वायर और लेना है। यहाँ पे जो हमारी दो नंबर और तीन नंबर की वायर थी उसे मोड़ देना है और जो हमारी सबसे लास्ट वाली थी उसे ले लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नंबर हमने बैरेक में लगा दी, दो तीन हमें यूज़ में नहीं लेनी है तो इसे हम मोड़ देते हैं। जो सबसे बाहर वाली हमारी वायर होगी इसकी वाइंडिंग सिंगल वायर में होगी 200 वोल्ट की, ये हमारी टेपिंग है, इसे हमें यूज़ करना है। तो इसे भी अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं। ये हमारी बैरियक की जो आउटपुट वोल्टेज है वो हमें यहाँ पे मिलेगी। तो जो हम बैरियक से घुमा के आउटपुट वोल्टेज हमें 500 वोल्ट मिलेगी वो हमें इसी वायर पे वोल्टेज मिलेगी। बाकी आप इसमें सॉकेट वगैरह स्विच वगैरह तो लगा ही सकते हैं, उसमें बताने की हमें शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये दोस्तों हमारी आउटपुट की वायर हो गई। न्यूट्रल दोस्तों हम यहाँ से ले लेंगे, जो हमारे ट्रांसफार्मर का न्यूट्रल और बैरियक का न्यूट्रल आया होगा वहीं से हमें एक वायर न्यूट्रल ले लेनी है। तो आपकी न्यूट्रल यहाँ से हो गई और लाइन वाली वायर पॉइंट जो आपकी होगी यानी कि आउट होगी वो हमारे ट्रांसफार्मर की वायर से आउट हो जाएगी। मैं मल्टीमीटर लगा के आपको चेक करवा देता हूँ कि ये कितने वोल्ट आउट कर रहा है, इसकी आउटपुट कितनी है।
वो मैं अभी आपको मल्टीमीटर पे दिखा देता हूँ। मल्टीमीटर को दोस्तों हम एसी मोड पे सेट कर लेंगे। यहाँ पे हमने एसी पे कर लिया है। मल्टीमीटर की एक वायर हमारा जहाँ पे न्यूट्रल की दोनों पॉइंट जुड़ी होगी, यानी कि बैरियक का न्यूट्रल उस पर लगा देंगे, और दूसरी वाली वायर जो हमारे ट्रांसफार्मर की, हमने जो ट्रांसफार्मर बाहर से लगाया हुआ है उसकी जो वायर अभी हमने आपको बताई थी, इस पर हम लगा देंगे। इस तरीके से दोस्तों आप आउटपुट निकाल सकते हैं। बैरियक को हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं, यानी कि आप जब भी दोस्तों स्टेबलाइज़र वगैरह कुछ बनाएँ तो बैरियक को जीरो वोल्ट से ही स्टार्ट करें। इसका फ़ायदा ये होगा, मान लीजिए आपके पास कोई स्टेबलाइज़र रिपेयरिंग के लिए आता है और उसका ट्रांसफार्मर शॉर्ट रहता है, तो जैसे ही आप बैरियक को ऑन करोगे आपका बैरियक फुल यानी कि 200 वोल्ट पे रहेगा। जैसे ही आप ऑन करोगे आपका बैरियक तुरंत ख़राब हो जाएगा, क्योंकि लोड इस पर डायरेक्ट पड़ जाएगा, एम्पियर काफ़ी ले लेगा और तुरंत बैरियक आपका ख़राब हो जाएगा। तो जब भी दोस्तों आप चेक करें स्टेबलाइज़र वगैरह, पहले आप स्टेबलाइज़र को कनेक्ट कर लें, बाद में बैरियक को ऑन करें और जीरो वोल्ट से इसमें वोल्टेज डालना स्टार्ट करें, ताकि अगर आपका ट्रांसफार्मर वगैरह स्टेबलाइज़र का शॉर्ट होता है तो तुरंत आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमने वोल्टेज डालना स्टार्ट कर दिया। आप देख सकते हैं मल्टीमीटर के डिस्प्ले पे जो वोल्टेज हमारी है वो अभी 270 वोल्ट के आसपास है और यहाँ पे ये 300 वोल्ट हो गई है। इसकी जो बैरियक की हमारी आउटपुट थी ये 300 वोल्ट हो गई है। अभी हमने आपको जो चेक करवाया था बैरियक की हमारी आउटपुट वो 275 वोल्ट के आसपास थी और अभी यहाँ मल्टीमीटर की डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं हमारी बैरियक की जो वोल्टेज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। यहाँ पे तकरीबन तकरीबन ये 400 वोल्ट के आसपास हो गया है और अभी हम घुमाते जाएंगे ये 600 वोल्ट के आसपास इसकी आउटपुट हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैं एक बार फिर से स्टार्ट करता हूँ, आप ध्यान दीजिएगा। 170, 180, 250 और दो सौ चौरासी, तीन सौ वोल्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं 300 वोल्ट प्लस हो चुका है। और अभी हम घुमाते ही जाएंगे, जितना हम घुमाएंगे उस हिसाब से इसकी वोल्टेज हमारी बैरियक की आउट हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं 440, 475 हो गया, 490 हो गया, 500 वोल्ट हो गया, 515, 520। अभी भी और दोस्तों इसकी वोल्टेज बढ़ेगी। आप देख सकते हैं 520 वोल्ट तक अभी हम लेके आए हैं, क्योंकि हमें डुअल फेस में स्टेबलाइज़र सेट करने में साढ़े चार सौ ही वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा से ज़्यादा 500 वोल्ट की। 500 प्लस वोल्ट हमने आपको आउट करके दिखा दिया। बाकी आप स्विच सॉकेट अपने बोर्ड में आप लगा ही सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों आप ट्रांसफार्मर को ऐड करके वोल्टेज बढ़ा सकते हो, चाहे आप 600 वोल्ट तक आउट करवा लो या फिर अगर आपको और ज़्यादा चाहिए हो तो आप ट्रांसफार्मर डुअल फेस का लगा के 700-800 वोल्ट तक आप आउट करवा सकते हो। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी ही वीडियो दोस्तों मैं अपने चैनल Power Tak पे अपलोड किया करता हूँ। हम मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में।